PM Modi के संसदीय क्षेत्र काशी से एक दिलचस्प खबर सामने आई। यहां एक मुस्लिम महिला ने पीएम मोदी पर अपनी PhD पूरी की है। आपको दिखाते हैं एक रिपोर्ट।
PM Modi एक ऐसी शख्सियत जिन्होंने गरीब परिवार से निकलते हुए देश के प्रधानमंत्री तक का सफर तय किया। इतना ही नहीं, आज विदेशों में अगर हिंदुस्तान का जलवा है तो उसके पीछे पीएम मोदी ही हैं, जिनके नेतृत्व में भारत की छवि दुनिया के देशों में लगातार मजबूत होती जा रही है। देश दुनिया में कई लोग उनको अपना रोल मॉडल मानते हैं। अब उनके संसदीय क्षेत्र काशी से एक खबर आई है। najma parveen वो महिला हैं जिन्होंने पीएम मोदी पर रिसर्च करते हुए PhD पूरी की है। नजमा काशी हिंदू विश्वविद्यालय के राजनीतिक विज्ञान विभाग की शोध छात्रा हैं। पीएम मोदी को अपने PhD का विषय चुनने के पीछे की वजह भी नजमा ने बताई।
बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के राजनीतिक विज्ञान की छात्रा हैं najma parveen और उन्होंने 8 साल में नरेंद्र मोदी पर अपनी PhD पूरी की। 5 अध्यायों में व्यक्तिगत जीवन से लेकर राजनीतिक जीवन तक नरेंद्र मोदी की जो प्रमुख घटनाएं थीं वो शामिल की गई। साथ ही साथ उनके परिवार का भी जिक्र है, कैसे उनकी मां ने संघर्ष करके नरेंद्र मोदी को पढ़ाया और फिर नरेंद्र मोदी ने कैसे एक गुजरात के एक छोटे से शहर से दुनिया के ग्लोबल लीडर्स में शामिल होने के लिए संघर्ष किया।
मैंने अपने जो शोध कार्य है उसमें पूरा उसको 5 अध्याय में उसका अध्यायीकरण किया है। पहला है कि उसमें 1947 से लेकर के 2014 तक की राजनीतिक दृष्टिकोण के बारे में उसमें पूरा लिखा है। और दूसरे अध्याय मैंने नरेंद्र मोदी जी के जीवन के बारे में और उनके मुख्यमंत्री का जो कार्यकाल था उसके बारे में लिखा है। तीसरे अध्याय में मैंने उनका जो राष्ट्रीय राजनीति में उनका उदय था उसके बारे में और उनका जो भाषणों का संकलन था उसके बारे में लिखा है। चौथे अध्याय में मैंने उनका करिश्माई नेतृत्व के बारे में लिखा है।
नजमा ने अपने इस रिसर्च में मोदी के पीएम बनने से पहले काशी दौरे का भी जिक्र किया है।
प्रधानमंत्री जी यहाँ पे सांसद बनने के लिए आए थे और उन लोगों से उनकी मुलाकात हुई। कुछ मैंने उसमें भी जिक्र किया है अपने थीसिस में कि कुछ पत्रकार भी उनसे मिले, तो जो पत्रकारों का जो उनका सवाल जवाब था, पत्रकारों ने उनसे पूछा कि आप यहाँ कैसे आए और क्यों आप यहाँ से चुनाव लड़ना चाहते हैं, तो उनका बड़ा ही सीधा और सरल जवाब था। उन्होंने कहा कि मैं यहाँ आया नहीं बल्कि मुझे खुद माँ गंगा ने बुलाया है। तो उनका जो भाषा शैली है और जो उनका जो सरलीकरण है, ये सब भी मैंने अपने थीसिस में लिखा है कि कैसे वो बनारस से प्रभावित होकर के यहीं के सांसद बने।
najma parveen अब इसके बाद किताब भी लिखने जा रही हैं, जो इस समय की राजनीति और पर्सनैलिटी के बारे में होगी।
Varanasi से News18 के लिए उपेंद्र द्विवेदी की रिपोर्ट।
रुक रहे हैं यहां पर एक ब्रेक के लिए।
खबरों का सिलसिला जारी है।